Hello students, welcome you all on CSE subject wise. Last lecture में हमने सिग्मा इक्वल टू ए पे कुछ DFAs को कंस्ट्रक्ट किया था। उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम कुछ बेसिक्स DFA को कंस्ट्रक्ट करेंगे over A comma B. It means आज जो सिग्मा रहने वाला है हमारा वो ए और बी, जो सिंबल्स रहेंगे सिग्मा में वो ए और बी रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपनी प्रॉब्लम को। सपोज करो मेरी फर्स्ट लैंग्वेज जो मुझे कंस्ट्रक्ट करनी है वो है empty language, empty language, right. तो एम्प्टी लैंग्वेज का मीनिंग है बच्चे, मुझ जो भी मेरा DFA है वो किसी भी स्ट्रिंग को एक्सेप्ट ना करे, इवन एप्सिलॉन स्ट्रिंग को भी एक्सेप्ट ना करे। तो उसके लिए मुझे कैसे करना होगा? इट मीन्स अगर आपको एम्प्टी लैंग्वेज चाहिए तो आपके सिस्टम में, आपके मॉडल में कोई भी स्टेट फाइनल नहीं होनी चाहिए, राइट। इट मीन्स बच्चे आपने क्या किया, इनिशियल स्टेट बना दिया। अब आपको ए और बी चाहिए बच्चे, ये DFA तो नहीं है, क्यों? क्योंकि इसमें ए और बी का अभी तक ट्रांजिशन नहीं है। तो आपने क्या किया, ए का ट्रांजिशन भी ऐड कर दिया और बी का भी कर दिया, दैट इज ए और बी। और हमने ये लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था कि बच्चे इसको आप कैसे मेंशन कर सकते हो, डायरेक्ट ए कोमा बी से भी मेंशन कर सकते हो, ए कोमा बी और ए प्लस बी से भी, राइट। तो ये जो DFA है ये किस लैंग्वेज को एक्सेप्ट कर रहा है, एम्प्टी लैंग्वेज को, over A comma B, right. Move करते हैं अपनी नेक्स्ट लैंग्वेज की तरफ। नेक्स्ट लैंग्वेज की तरफ सपोज करो बच्चे आपकी लैंग्वेज है वो क्या है, ए कोमा बी, ए और बी। इट मीन्स आपकी लैंग्वेज में सिर्फ दो ही स्ट्रिंग है, एक ए है और एक बी है। तो इस केस में आपका DFA कैसे बनेगा, ध्यान से देखना बच्चे। क्या आपको एप्सिलॉन चाहिए? नहीं चाहिए। इट मीन्स इनिशियल कभी भी फाइनल नहीं होगा। उसके बाद में, उसके बाद में देखो अब क्या हुआ है बच्चे, आपको ए एक्सेप्ट करवाना है, यस सर। इट मीन्स ये स्टेट कौन सी हो जाएगी, स्टेट नंबर टू कौन सी हो जाएगी मेरी, final state, state number one and state number two, right. अब क्या आपको ए एक्सेप्ट करवाना है? यस सर। क्या आपको बी भी करवाना है? यस सर, क्योंकि ए और बी दोनों के ट्रांजिशन आपको मेंशन करने होंगे तभी ये DFA होगा। सर इसके बाद में कुछ भी आ जाए, इसके बाद में कुछ भी आ जाए मुझे मेंशन नहीं, मुझे एक्सेप्ट नहीं करवाना, राइट। इट मीन्स इसके बाद में चाहे ए आए चाहे बी आए, कुछ भी आए सर मुझे कुछ नहीं चाहिए, राइट। क्योंकि मिनिमम आपको क्या चाहिए था, ए और बी। ए आपका एक्सेप्ट हो रहा है, बी आपका एक्सेप्ट हो रहा है, जो चाहिए था आपको वो सब कुछ चीजें एक्सेप्ट हो चुकी है।
एट स्टेट नंबर टू, उसके बाद में सर कुछ भी आए मुझे नहीं चाहिए, और कुछ भी आए और किसी भी ऑर्डर में आए, चाहे ए पहले आए चाहे बाद में आए, मुझे कभी भी नहीं चाहिए। तो आपने क्या लगा दिया स्टेट पे, लूप। तो चेक करते हैं कि क्या ये DFA है। यस सर, ये DFA है। स्टेट वन से ए का भी ट्रांजिशन है, बी का भी है और एग्जैक्ट वन ट्रांजिशन है। स्टेट टू से ए का भी है, बी का भी है और ए और बी के एग्जैक्ट वन वन ट्रांजिशन है। और स्टेट नंबर थ्री पे भी ए और बी के ट्रांजिशन है। इट मीन्स DFA तो है। क्या ये करेक्ट DFA है? सर यहाँ ए भी एक्सेप्ट हो रहा है, बी भी एक्सेप्ट हो रहा है, उसके बाद में कुछ भी आए परमानेंट रिजेक्ट हो रहा है। इट मीन्स ये कौन सी स्टेट है बच्चे आपकी, ट्रैप स्टेट, राइट। अब देखो बच्चे, इसको एक और वे में लिख सकता हूं मैं। देखो आप जब वन से टू जा रहे हो तो आपके पास दो पाथ हैं, एक ए का पाथ है और एक बी का पाथ है। But at a time, but at a time तो आप ए के पाथ से जा रहे हो ना, ये तो नहीं है कि वन से टू जा रहे हो ए और बी एक साथ दोनों को लेके जा रहे हो, नहीं, या तो इस पाथ से जाओगे या नीचे वाले पाथ से जाओगे। अगर ऊपर वाला पाथ सेलेक्ट करते हो तो आप ए को एक्सेप्ट कर रहे हो, नीचे वाला पाथ सेलेक्ट कर रहे हो तो आप बी को एक्सेप्ट कर रहे हो। इट मीन्स आप ए और बी दोनों को एक्सेप्ट तो कर रहे हो बट इंडिविजुअल पाथ से, राइट। तो इस चीज को मेंशन करने के लिए आप क्या लिख सकते हो बच्चे, देखते जाना बच्चे, इसका सिंप्लीफिकेशन कैसे होगा। आपने क्या किया बच्चे, स्टेट वन थी, स्टेट वन से आप ए लेके स्टेट टू पे गए हो, राइट, और या फिर आप बी भी लेके जा सकते हो। इट मीन्स चॉइस है आपके पास, या तो ए या बी, बट दोनों एक साथ नहीं। इसीलिए आपको इससे, आपने इसको किससे सेपरेट किया, कॉमा से। कॉमा मीन्स प्लस और choice, one at a time, right. It means ये मत समझ लेना कि बच्चे आप यहाँ से गए हो तो ए को भी रीड कर लिया, बी को भी रीड कर लिया, दोनों को एक साथ रीड कर लिया, नहीं, कॉमा है, it means at a time एक ही चीज को। नेक्स्ट बच्चे आपने अगेन यहाँ पे भी ए कॉमा बी, चाहे ए को रीड करके जाओ चाहे बी को रीड करके जाओ, आप इस स्टेट, स्टेट नंबर थ्री पे पहुंचने वाले हो। और यहाँ आपका क्या आ जाएगा, ए कॉमा बी। एक्सेप्ट क्या करवाना है, अकेला ए या अकेला बी, तो कौन सी स्टेट को फाइनल कर दोगे, स्टेट नंबर टू को आपने फाइनल कर दिया, राइट। तो ये दोनों इक्विवेलेंट है बच्चे, ये दोनों इक्विवेलेंट DFA हैं। तो अगर आपको एक लैंग्वेज है जिसमें आपको स्ट्रिंग एक्सेप्ट करवानी है आइदर ए और बी, तो total number of state three. Next DFA को देखते हैं बच्चे। Next DFA is L three. Suppose करो बच्चे आपको एक्सेप्ट करवाना है ए प्लस बी का होल स्टार। अब अगर ये लैंग्वेज है, अगर ये लैंग्वेज है तो इस लैंग्वेज में कौन कौन सी स्ट्रिंग होगी, स्टार है, स्टार क्लोजर का अगर वीडियो आपने नहीं देखा तो देख सकते हो बच्चे, जब हमने बेसिक टर्म्स को रीड किया था, राइट, दैट इज एप्सिलॉन। फिर आपका ए भी एक्सेप्ट हो जाएगा, बी भी हो जाएगा, A A, A B, B A, B B, right. ये कंप्लीट लैंग्वेज थी, आपने देखा होगा बच्चे, अगर नहीं देखा वीडियो प्लीज़ एक बार उस वीडियो को ज़रूर देख के आए।
राइट। तो अब आपको क्या करना है बच्चे, ए प्लस बी का होल स्टार, इट मीन्स ये सारी स्ट्रिंग एक्सेप्ट होनी चाहिए इंक्लूडिंग एप्सिलॉन। तो इस केस में क्या करोगे बच्चे, सपोज करो आपको एप्सिलॉन चाहिए तो कौन सी स्टेट बच्चे, इनिशियल को हमेशा फाइनल करोगे, आपने कर दिया स्टेट नंबर वन को इनिशियल को फाइनल कर दिया, एप्सिलॉन तो एक्सेप्ट हो गया। इसके बाद में और क्या एक्सेप्ट करना है जो ए और बी से मिलके बनाओ। सर मेरे को तो हर चीज़ एक्सेप्ट करवानी है जो ए और बी से मिलके बनी है, A B, B B, double A, A B, B A, double B, सब कुछ। तो बच्चे सब कुछ चाहिए तो आप आ-, आगे जाओ ही मत, राइट। इसी पे ही ए का भी और बी का लूप लगा दो। एप्सिलॉन एक्सेप्ट हो रहा है, सिंगल ए चाहिए तो एक बार ए वाला लूप ट्रेस कर लो, सिंगल बी चाहिए तो एक बार बी वाला लूप ट्रेस कर लो, डबल ए चाहिए तो ए का डबल टाइम ट्रेस कर लो, और खत्म होने के बाद कहाँ पे होगे, हमेशा फाइनल स्टेट पे। ए बी चाहिए तो एक बार ए और फिर बी, जब ए बी खत्म हुआ तो कौन सी स्टेट पे हो, फाइनल स्टेट पे। या फिर इसको कैसे मेंशन कर सकते हो बच्चे, सेम DFA को कैसे मेंशन कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो बच्चे, अलग अलग लूप लगाने की बजाय चॉइस बना के लिख दो ए और बी। इट मीन्स कितनी स्टेट चाहिए कंप्लीट यूनिवर्सल लैंग्वेज को एक्सेप्ट करवाने के लिए DFA में, वन स्टेट बच्चे, क्योंकि हर चीज़ तो एक्सेप्ट करनी है आपको। बट इंपॉर्टेंट ये है बच्चे कि सपोज करो एक लैंग्वेज है एल फोर, वो क्या है, ए प्लस बी का होल प्लस है। इट मीन्स कौन कौन सी स्ट्रिंग है इसमें, ए है, बी है, double A, A B, B A, B B, but कौन सी स्ट्रिंग नहीं है सर, एप्सिलॉन इसमें इंक्लूड नहीं होती प्लस में। बट बच्चे और तो सारी चीजें हैं ना। इट मीन्स अब एप्सिलॉन अगर आपको नहीं चाहिए तो इनिशियल फाइनल तो कभी भी नहीं होगी। इट मीन्स सर इनिशियल तो फाइनल कभी भी नहीं होगी। उसके बाद में सर कुछ भी आए, उसके बाद में जो कुछ भी आए मुझे हर चीज़ एक्सेप्ट करवानी है। वो कैसे कराओगे बच्चे, आपने क्या किया, इस स्टेट पे या तो आप ए लेके जा सकते हो या बी लेके, right. At a time comma का मतलब होता है या तो ए लेके जा रहे हो या बी, ए बी दोनों इकट्ठे नहीं। सर ए एक्सेप्ट हो गया, सर बी भी एक्सेप्ट हो गया स्टेट नंबर टू पे, उसके बाद में तो सर कुछ भी आए हर चीज़ मुझे एक्सेप्ट ही करवानी है, राइट। तो total number of state again कितनी आ गई, two in the case of A plus B का whole plus, whereas in the case of A plus B का whole star one state required in DFA, right. Next, अब बच्चे मैं मिनिमल की बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं अब कंस्ट्रक्ट मिनिमल ही कर रहा हूं। अगर आपको minimal dfa के कंसेप्ट में डाउट है तो प्लीज आप एक बार देख सकते हैं। देखो बच्चे, किसी भी लैंग्वेज के बहुत सारे DFA पॉसिबल हैं, DFA बहुत सारे पॉसिबल हैं। लास्ट लेक्चर में हमने एक लैंग्वेज के मोर देन वन DFA बनाए थे, बट बच्चे जो minimal dfa है वो हमेशा क्या होगा, यूनिक होगा। minimal dfa किसी लैंग्वेज का एक ही होगा। DFA more than one possible है बट minimal dfa एक ही होगा, राइट। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं बच्चे, नेक्स्ट लैंग्वेज। नेक्स्ट लैंग्वेज को देखो बच्चे कैसे, मान लो मेरी लैंग्वेज है start with a, start with A, Start with A. It means बच्चे इस लैंग्वेज में कौन कौन सी स्ट्रिंग है, वो सारी स्ट्रिंग अब बच्चे ओवर ए कोमा बी, चलो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे over A comma B, mean sigma क्या आपका ए और बी है। इट मीन्स ए और बी से तो सर बहुत सारी स्ट्रिंग आ जाएगी, epsilon A, A B B, A B B, बहुत सारी, राइट। बट बच्चे आपको कौन कौन सी स्ट्रिंग चाहिए आपकी लैंग्वेज में जो ए से स्टार्ट हो रही हो, like A double A, A B, A A A, A A B. It means infinite ऐसी स्ट्रिंग्स हैं ए और बी से बनने वाली जो ए से स्टार्ट हो रही हो, और आपको सिर्फ ए से स्टार्ट होने वाली चाहिए, राइट, आपकी लैंग्वेज में। अगर कोई बी से स्टार्ट हो रही है तो बच्चे उस स्ट्रिंग को आपको रिजेक्ट करवाना है, तो ये इंपॉर्टेंट है बच्चे देखना। अब आपने क्या किया, मिनिमम आपको क्या चाहिए सर, ए से स्टार्ट होने वाली कुछ मिनिमम क्या चाहिए आपको, क्या एक्सेप्ट करवाना है बच्चे, ए। तो आपने क्या किया बच्चे, ए को यहाँ एक्सेप्ट करवा दिया, ए को आपने क्या किया बच्चे, एक्सेप्ट करवा दिया, राइट। उसके बाद में अब इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चे, देखना कैसे बनाओगे आप। सर आपने ए को तो एक्सेप्ट करवा दिया, इसके बाद में सर इसके बाद में कितने भी ए आ जाएं, कितने का मतलब होता है लूप बच्चे, कितने भी ए आ जाएं हमेशा एक्सेप्ट कराओगे, राइट। इट मीन्स आपका ए एक्सेप्ट हो रहा है, यस सर। क्या आपका डबल ए एक्सेप्ट हो रहा है, ए ए, डबल ए भी तो ए से स्टार्ट हुआ है ना, ये भी एक्सेप्ट हो रहा है। क्या आपका ट्रिपल ए एक्सेप्ट हो रहा है, A then A then A, yes sir, ये भी तो ए से स्टार्ट हुआ है ना। इट मीन्स हर चीज एक्सेप्ट हो रही है, राइट, ये जो ए से स्टार्ट हुई है। क्यों? क्योंकि बच्चे फाइनल स्टेट तक जाने के लिए आपने कितनी पाथ को ट्रेस किया है, ए पाथ को ट्रेस किया है। मिनिमम इस स्टेट, स्टेट नंबर टू तक आने के लिए आपको ए तो रीड करके आना ही पड़ेगा। इट मीन्स जो भी स्ट्रिंग आपकी स्टार्ट हो रही है फाइनल स्टेट तक जाने के लिए वो ए है, राइट। अब मान लो एक स्ट्रिंग है ए बी, क्या ये ए से स्टार्ट है? यस सर, तो ए बी एक्सेप्ट होना चाहिए था। सर ए ए बी ये भी होना चाहिए था। Sir A B B, it means एक बार फाइनल पे पहुंच गए उसके बाद चाहे ए आए चाहे बी आए हर चीज एक्सेप्ट हो जाएगी, राइट। इट मीन्स इसको क्या कर दो, ए कॉमा बी। आ रहा है बच्चे समझ में? क्योंकि एक बार यहाँ पे आ चुके हो तो ए ही तो रीड करके आए हो ना, और ए क्या है मेरा स्टार्टिंग सिंबल है, राइट। ए से स्टार्ट हुई है स्ट्रिंग, तो एक बार ए से स्टार्ट हो गई उसके बाद तो कुछ भी आ जाए, जो आपकी मिनिमम कंडीशन थी वो तो सेटिस्फाई हो गई, उसके बाद में कुछ भी आए तो आपने बी का भी लूप लगा दिया। क्योंकि बच्चे कुछ भी आने का मतलब हमेशा होता है लूप, किसी भी ऑर्डर में कुछ भी आए का मतलब होता है लूप, सिंपल सा ध्यान रखो। उसके बाद में पर अगर सर बच्चे हमारी स्ट्रिंग बी से स्टार्ट हो गई तो वो मुझे कभी नहीं चाहिए, तो उसको क्या करोगे आप, रिजेक्ट। और रिजेक्ट करने का सिंपल सा क्या फंडा है बच्चे, कहाँ रख दो उसे, ट्रैप में।
Right. But it means जो भी स्ट्रिंग बी से स्टार्ट होगी नॉन फाइनल पे ले गया, मीन्स ट्रैप पे ले गया। अब सर बी से स्टार्ट होने वाली बहुत सारी स्ट्रिंग है, बी बी है, बी ए बी है, बी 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 है, इन सबको क्या करना है, आपको रिजेक्ट करना है। इट मीन्स एक बार जो स्ट्रिंग बी से स्टार्ट होगी उसके बाद में कुछ भी आए, चाहे ए आए चाहे बी आए, सबको रिजेक्ट ही करना है। ये चीज़ समझ में आ रही है बच्चे? आपने रिजेक्ट कर दिया। देखते हैं कि क्या ये DFA सही है। देखो बच्चे, स्टार्ट विद ए के लिए इस फर्स्ट स्टेट से ए का भी ट्रांजिशन है, बी का भी है। स्टेट टू से ए का ट्रांजिशन है, बी का भी है। स्टेट ट्रैप से ए का भी ट्रांजिशन है, बी का भी है। It mean sir DFA तो है। क्या ये करेक्ट DFA है एल फाइव के लिए? चेक करते हैं, क्या ए एक्सेप्ट हो रहा है? Yes sir, A A B हो रहा है, ए बी बी हो रहा है, बी से स्टार्ट होने वाली सारी स्ट्रिंग रिजेक्ट भी हो रही है। इट मीन्स ये क्या है बच्चे? करेक्ट DFA, राइट। मूव करते हैं नेक्स्ट DFA की तरफ। इसका बच्चे अगर आपको मिनिमल नहीं बनाना, अगर आपको मिनिमल नहीं बनाना तो कैसे बना सकते हो? देखो सपोज करो बच्चे आपने क्या किया, सर मुझे ए चाहिए, मिनिमम ए चाहिए, यस सर। तो आपने क्या किया, स्टेट को फाइनल कर दिया, state number one, state number two. Sir उसके बाद में चाहे ए आए चाहे बी आए, कुछ भी आए, सर मुझे तो चाहिए। क्यों? ए एक्सेप्ट हो रहा है, उसके बाद में ए तो एक्सेप्ट हो रहा है ना यहाँ पे, यस सर। फिर ए ए बी एक्सेप्ट हो रहा है, ए बी कंप्लीट कहाँ पे हुआ, ए बी स्टेट नंबर थ्री पे, ये भी एक्सेप्ट हो रहा है क्योंकि फाइनल स्टेट है बच्चे। इट मीन्स उसके बाद में सर कुछ भी आए, ये लिख दिया आपने। अब आपने बोला सर अगर मेरी स्ट्रिंग कोई बी से स्टार्ट हो रही है मुझे कभी नहीं चाहिए, और उसके बाद में कुछ भी आए बी के बाद में ये भी मुझे नहीं चाहिए, राइट। ये कौन सी स्टेट है बच्चे? Trap state. ट्रैप स्टेट कभी भी फाइनल नहीं होती। लास्ट वीडियो में ट्रैप स्टेट के बारे में हमने अच्छे से पढ़ा है, राइट। तो बच्चे ध्यान रखो, ये भी आपका DFA करेक्ट है और ये भी करेक्ट है, ये दोनों करेक्ट है। बस इसमें कितनी स्टेट यूज हुई है, वन टू थ्री फोर, बट यहाँ पे सेम काम थ्री स्टेट्स में हुआ है। तो ये क्या है बच्चे आपका मिनिमल है। ये क्या है आपका minimal DFA for start with A language, right. क्योंकि यहाँ ए भी एक्सेप्ट हो रहा है, ए ए बी हो रहा है, ए बी भी हो रहा है, उसके बाद में कुछ भी है, सब कुछ हो रहा है। बट बी से स्टार्ट होने वाली हमेशा ट्रैप भी हो रही है। दोनों सही है, बट बच्चे ये कौन सा है मिनिमल, ये मिनिमल नहीं है। तो आपको क्या काम करना है बच्चे, जो भी यहाँ पे हम अभी डिस्कस कर रहे हैं, एक बार जल्दी से फास्ट वीडियो देख लो, उसके बाद खुद से जितने भी मैंने क्वेश्चंस के हम, हम DFA बना रहे हैं उनका खुद से प्रैक्टिस करो। इवन दो बच्चे अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा है फिर भी एक बार ट्राई जरूर करो। और हमेशा ध्यान रखो बच्चे, अगर आपको DFA कंस्ट्रक्ट करना है तो सबसे पहले स्मॉलेस्ट स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करवाओ उस लैंग्वेज की, उसके बाद में उस गिवन DFA को कन्वर्ट करो बच्चे DFA में। कन्वर्ट गिवन एफ ए को कन्वर्ट करो DFA में, राइट, और फिर क्रॉस चेक करो कि क्या सारी स्ट्रिंग एक्सेप्ट हो रही है। बच्चे मोस्टली स्टूडेंट जहां गलती करते हैं वो ये है कि वो क्रॉस चेक नहीं करते। हर एक स्ट्रिंग को कुछ स्टैंडर्ड स्ट्रिंग्स के एग्जाम्पल ले लो और अपने DFA पे रन करके देखो कि क्या आपका DFA राइट है या नहीं है, क्या उन स्ट्रिंग्स को एक्सेप्ट कर रहा है, यस। प्लस एक और चीज़ चेक करनी है बच्चे, फिर से बोल रहा हूँ, जो स्ट्रिंग बिलोंग नहीं करती उनको रिजेक्ट भी होना चाहिए, इसको भी चेक करो कि क्या वो रिजेक्ट कर रहा है आपका DFA, कर रहा है तो ओके, देन आपका DFA राइट है, अदरवाइज DFA राइट नहीं होगा। हम चेक करेंगे बच्चे इनके आने वाले क्वेश्चन, लेक्चर्स में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे जहां आप मिस्टेक्स करने वाले हो, राइट। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं बच्चे, हमारी नेक्स्ट लैंग्वेज है L six, that is end with B over sigma equal to A comma B. It means आपको क्या लैंग्वेज के लिए DFA बनाना है बच्चे, जो एंड किससे हो रही हो, बी से एंड हो रही हो, और कौन कौन से अल्फाबेट है आपके पास सिग्मा में, ए और बी, राइट। तो एंड विद बी में कौन कौन सी स्ट्रिंग आएगी सर, बी आएगी, ए बी आएगी, बी बी आएगी, डबल ए बी आएगी, ए बी बी आ जाएगी, बी ए बी आएगी, नेक्स्ट बी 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 आएगी, ऐसे बहुत सारी स्ट्रिंग्स आएगी। सारी एंड कहाँ से हो रही है बच्चे, बी से एंड हो रही है, राइट। इट मीन्स ए से एंड होने वाली आपको नहीं चाहिए। इस केस में देखो लास्ट लास्ट प्रॉब्लम में हमने स्टार्ट विद ए किया था, अभी हम एंड विद बी कर रहे हैं। तो इस केस में कैसे करेंगे बच्चे समझो। एंड विद बी में मिनिमम स्ट्रिंग क्या है, बी। अभी हमने बोला है कि कैसे कंस्ट्रक्ट करोगे, सबसे पहले मिनिमम स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करवाना है। आपका क्या काम है, मिनिमम स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करवाने का काम है। चलो करवा लेते हैं। देखो बच्चे, एप्सिलॉन तो नहीं चाहिए, इनिशियल फाइनल कभी भी नहीं होगा। नेक्स्ट सर मुझे बी चाहिए क्योंकि बी एंड विद बी है, राइट। ठीक है सर, तो इसको क्या कर दो आप बच्चे, फाइनल। स्टेट वन है, स्टेट टू है, स्टेट टू को आपने फाइनल कर दिया, इट मीन्स बी स्ट्रिंग आपकी एक्सेप्ट हो गई। अब सर बी के बाद में कितने भी बी आए, एक बी आ चुका है, इसके बाद में कितने भी बी आए एंड विद बी हैं, बी के बाद में कितने भी बी आए एंड विद बी हैं, कितने बी का मतलब अभी बताया था बच्चे लूप होता है, राइट। तो अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो बच्चे लॉजिक क्या है। सर ये मैंने कुछ बेसिक बेसिक आइडिया तो कंस्ट्रक्ट कर लिया, अब कुछ और चीज़ देखते हैं। सर स्टेट नंबर वन पे ए का ट्रांजिशन, ए के ट्रांजिशन के लिए मैं क्या करूं? सर स्टेट वन है मेरी इनिशियल स्टेट, अगर इस पे मैं ए का लूप लगा दूं, मीन्स, मीन्स बच्चे अगर मैं ए का लूप लगा दूं और कुछ ऐसा सिनारियो है मेरे पास, अगर मैं डायरेक्ट इस साइड में चला गया, राइट साइड में चला गया तो बी को रीड कर रहा हूं, बट अगर मैंने एक बार लूप को लेके फिर आगे गया हूं तो कौन सी स्ट्रिंग आ गई, ए बी। अगर दो बार इस लूप को लेके आगे गया हूं तो कौन सी स्ट्रिंग आ गई, ए बी बी।
बट स्टिल वो स्ट्रिंग क्या है बच्चे, एंड तो बी से ही हो रही है ना। इट मीन स्टार्ट किसी से हो आपको कोई दिक्कत नहीं है, स्टार्ट अकेला बी से भी हो सकता है, start any number of A, A भी हो सकता है। इट मीन्स आपने क्या लगा दिया, ए, क्योंकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जब भी यह फाइनल तक रीच करेगा तो फाइनल तक आने के लिए क्या पाथ है, बी रीड करके आना ही पड़ेगा बच्चे। या तो ये बी रीड कर लो, इसके बाद में अगर और बी रीड करने हैं तो बी कर सकते हो, बट स्टिल मेरी कंडीशन ट्रू हो रही है। आ रहा है बच्चे समझ में? तो क्या ये राइट DFA हो गया? चेक करते हैं बच्चे। देखो ए राइट है बच्चे, बी राइट है, फिर बी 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 कितने भी आए राइट है। क्या ये DFA है? स्टेट वन से ए का ट्रांजिशन है, बी का है, स्टेट टू से बी का है, सर ए का कहाँ गया? अभी ये राइट नहीं है, अभी ये DFA नहीं है। इट मीन्स, इट मीन्स अब देखो अगर आपने गलती से ए सर बी के बाद में कौन सी स्ट्रिंग चाहिए, एंड विद बी, कौन सी स्ट्रिंग चाहिए बच्चे, end with B. Sir B के बाद में अगर ए आता है तो मैं इसको कहाँ लेके जाऊंगा, ट्रैप में। अगर बी के बाद में ए आ जाता है तो मैं इसे कहाँ लेके जा रहा हूँ, ट्रैप में, क्योंकि मुझे एंड हमेशा किससे करना है, बी से या बी से। इट मीन्स ट्रैप में ले गए। अब बच्चे आप देखो एक बार ट्रैप में जाने का मतलब होता है उसके बाद में तो कुछ भी आए मुझे ट्रैप ही रखना है, और यही हमने गलती कर दी बच्चे, यहाँ पे हमने गलती कर दी। कैसे? अगर आपने अब देखो क्या ये DFA है, ए बी, यस सर, इस स्टेट का बी है, ए बी है, ट्रैप का ए और बी दोनों है, DFA तो है, बट क्या ये करेक्ट DFA है? चेक करते हैं बच्चे। एक स्ट्रिंग है आपकी ए बी ए बी, क्या ये एक्सेप्ट हो रही है? होनी तो चाहिए, एंड विद बी है। चेक करते हैं, ए बी ए बी कहाँ पे जा रही है बच्चे? ट्रैप स्टेट में। इट मीन्स हमने गलती कर दी कि बी के बाद में अगर ए आ गया तो दिक्कत है। हाँ बच्चे, बी के बाद में ए आ जाए तो दिक्कत है, बट बी के बाद में ए के बाद में फिर से बी आ जाए, बी के बाद में ए आ जाए तो दिक्कत है, बट बी के बाद में ए के बाद में फिर से बी आ जाए तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए थी। बट क्योंकि ए को आप ट्रैप में ले गए हो तो अगर उसके बाद में भी बी आ रहा है तो आप दिक्कत क्रिएट आपने कर दी। तो इस चीज़ को कैसे दूर करूंगा बच्चे, ये ध्यान रखो। इट मीन्स बच्चे कंसेप्ट क्या है, देखो ट्रैप में जाने का मतलब होता है कि कभी भी कुछ भी आ जाए, आगे कुछ भी आ जाए मुझे नहीं चाहिए। तो ट्रैप बच्चे, ट्रैप का मीनिंग होता है परमानेंट रिजेक्शन।
ट्रैप का कंसेप्ट होता है बच्चे परमानेंट रिजेक्ट करना, राइट। ट्रैप कौन सी स्टेट होती है? Non final. But non final तो और भी बहुत सारी है, स्टेट नंबर 1 नॉन फाइनल है। इट मीन्स बच्चे नॉन फाइनल दो टाइप की होती है, एक तो सिंपल नॉन फाइनल, एक ट्रैप नॉन फाइनल, राइट। एक तो सिंपल नॉन फाइनल और एक ट्रैप नॉन फाइनल। एक न्यू कॉन्सेप्ट यहां सीखने जा रहे हो बच्चे, राइट। ट्रैप में इट मीन्स सर मैं ट्रैप में वो चीज लेके जाऊंगा जो मुझे कभी भी नहीं चाहिए और उसके बाद में कुछ भी आ जाए मुझे नहीं चाहिए। स्टेटमेंट पे ध्यान देना बच्चे कि सर एक बार मैं ट्रैप स्टेट पे चला गया तो उससे बाहर कभी नहीं निकल सकता। इट मीन्स एक बार उस स्टेट पे जाने के बाद चाहे कुछ भी आ जाए मेरे पास, चाहे ए आए बी आए किसी ऑर्डर में आए कितने भी आए, सर हमेशा मैं रिजेक्ट ही करूंगा। एक ये तो है ट्रैप का कंसेप्ट, एक है नॉन फाइनल का concept. Non final which is not trap, non final which is not trap. उस केस में क्या करना है आपको? इट मीन्स बच्चे ये कौन सा रिजेक्ट कर रहे हो? टेम्परेरी रिजेक्ट कर रहे हो आप। मीन्स कुछ छोटे से टाइम के लिए किसी चीज को रिजेक्ट कर रहे हो, बट उसके बाद में अगर कोई चीज आ रही है तो एक्सेप्ट कर रहे हो, फिर छोटे से टाइम के लिए किसी चीज को रिजेक्ट कर रहे हो, फिर एक्सेप्ट कर रहे हो। कैसे? देखो बच्चे यहाँ ए आया, यहाँ ए आया तो आपने रिजेक्ट किया, बट अगर ए के बाद में बी आ जाता है तो वापस से एक्सेप्ट करोगे ना। बट अगर ट्रैप में ले गए तो ट्रैप तो कहता है कि भैया एक बार ट्रैप कर दिया तो उसके बाद में कुछ भी आए हम एक्सेप्ट नहीं करने वाले, राइट। बट अब आपने क्या गलती कर दी, ट्रैप में ले गए। एक्चुअल में कहाँ लेके जाना था? टेम्परेरी रिजेक्शन की साइड। तो मूव करते हैं इसको सही ढंग से बनाने। देखो बच्चे आपने क्या किया, आपको क्या चाहिए था? End with B, means A तो स्टार्ट में कितने बी आए ये हमने देख लिया, फिर बी आ गया था ये भी हमने देखा बच्चे, और फिर बच्चे कितने भी बी आए ये भी हमने देख लिया था, राइट। पर अब ये सर DFA अभी तक करेक्ट नहीं हुआ था, कैसे? देखो बच्चे अब ए आएगा तो आपने क्या कर दिया बच्चे, टेम्परेरी रिजेक्ट कर दिया। ये क्या स्टेट वन का क्या मतलब हुआ, टेम्परेरी रिजेक्ट कर रहे हो, क्योंकि स्टेट वन क्या है, नॉन फाइनल है बच्चे। अब देखो, अब देखो बच्चे बी एक्सेप्ट हो रहा है, यस सर, ए बी हो रहा है, yes sir, A B, A A B हो रहा है, ए ए बी, यस सर। अब बी बी हो रहा है, बी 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 हो रहा है। अब देखना बच्चे B A B A reject हो रहा है ना, बी ए रिजेक्ट हो रहा है, कौन सी स्टेट पे आ रहा है, स्टेट नंबर वन पे। बट बच्चे बी ए बी आ जाए, B A B, right, it means A के लिए आपने क्या किया था, टेम्परेरी रिजेक्ट किया था क्योंकि एंड ए से हो रहा था। बट उसके बाद में अगर बी आ जाता है मुझे एक्सेप्ट करवाना है, हो गया बच्चे B A B A B, कोई भी स्ट्रिंग लिख दो बच्चे रैंडम जो एंड बी से हो रही है, सारी स्ट्रिंग इस DFA में एक्सेप्ट होगी।
और जो ए से एंड हो रही है वो सारी रिजेक्ट भी होगी। क्यों? क्योंकि ए को देखो, ए के ट्रांजिशन क्या है, ए को लेके आप वन स्टेट पे हो या ए को लेके वन स्टेट पे आए हो, राइट। इट मीन्स ए आती है आप वन स्टेट पे आ जाओगे, और वन स्टेट कौन सी है, टेम्परेरी रिजेक्शन स्टेट। समझ में आ रहा है बच्चे? क्योंकि कुछ टाइम के लिए रिजेक्ट किया आपने, पर उसके बाद में बी आते ही आप एक्सेप्ट भी कर रहे हो, राइट। तो एक्चुअल में ये है बच्चे आपका correct DFA for end with B. Move करते हैं नेक्स्ट DFA की तरफ बच्चे, एल एट की तरफ, that is start with A, start with A and end with B. A से स्टार्ट हो और एंड किससे हो, एंड विद बी। ए से स्टार्ट हो एंड एंड विद बी हो, इट मीन्स दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। ए से स्टार्ट भी होना चाहिए और एंड किससे होना चाहिए, बी से। तो मिनिमम स्ट्रिंग कौन सी होगी जो ए से स्टार्ट हो रही है बी से एंड हो रही है, ए बी। उसके बाद ए से स्टार्ट, बीच में चाहे कुछ भी आए, ए आए चाहे बी आए, बीच में चाहे कुछ भी आए, ए आए या बी आए, बट एंड बी से हो। उसके बाद में double A B, A A B B, A B A B, ठीक है। ऐसे बच्चे बहुत सारी स्ट्रिंग है। तो इसके लिए क्या करेंगे, अब देखो बच्चे अगेन सेम कंसेप्ट है, लॉजिक कहीं चेंज नहीं हो रहा है। मिनिमम क्या है, ए बी, तो ए तो आपको नहीं चाहिए बट ए बी चाहिए, राइट। तो ए बी के लिए बना लो बच्चे, right. A B, A B को क्या कर लिया आपने, final. State one, state two, state three, right. अभी कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो बच्चे कैसे ड्रा कर रहे हैं, वन बाय वन देखो, बड़ा इजी है बच्चे। मिनिमम स्ट्रिंग चाहिए थी sir A B, A B को मैंने एक्सेप्ट करा दिया ए बी, राइट। अब देखो बच्चे एंड विद बी है, एंड विद बी है, इट मीन्स सर एक बार बी आ गया उसके बाद में तो कितने भी बी आ जाएं मुझे चाहिए ही चाहिए। A B B, A B B B B B, कुछ भी आ जाए बच्चे, ये लूप ही तो चलता रहेगा ना, राइट। सर एंड वाला काम तो हमने कर लिया। अब देखो बच्चे, अब देखो start with A, start with A, sir एक ए आ गया, अगर मोर देन वन ए हो सर ए ए बी आ रहा है तो क्या करूं, डबल ए ए बी आ रहा है, तो ये काम तो आपने कर लिया ए बी, पहले वन ए है यहाँ पे थ्री है तो क्या करूं, आपने क्या किया सर इसमें भी क्या है, ये तो मैं लूप लगा सकता हूं, आपने लगा दिया, बट अब एक गलती कर दिया आपने बच्चे ये लूप लगाने के बाद, क्या कि बच्चे ए स्टेट वन से ए के दो ट्रांजिशन हो गए, एक उसी स्टेट पे जा रहा है एक नेक्स्ट स्टेट पे आ रहा है। बट बच्चे मुझे पता है किसी भी स्टेट से हर एक इनपुट सिंबल का सिर्फ एक ही ट्रांजिशन होना चाहिए, आपने तो दो कर दिए, इट मीन्स ये क्या हो गया बच्चे, रॉन्ग हो गया। यहाँ पे बच्चे बहुत गलती करते हैं, राइट। तो बच्चे सेम काम आप नेक्स्ट स्टेट पे भी तो कर सकते हो ना, कैसे, चेक करते हैं बच्चे, देखो क्या किया आपने बच्चे, ए आया, ठीक है, उसके बाद में आपका बी आया, उसके बाद में बच्चे कितने भी बी आए, राइट, कोई दिक्कत नहीं है। अब बच्चे जो यहाँ स्टेट टू, स्टेट वन और स्टेट थ्री, स्टेट ए पे लगाने की बजाय ये सेम काम आप स्टेट बी, बी पे भी तो कर सकते हो ना, स्टेट टू पे, सॉरी स्टेट टू पे भी तो कर सकते हो ना। तो अब देखो आपका ए बी एक्सेप्ट हो रहा है, यस सर। आपका ए ए बी हो रहा है, यस सर। आपका ए ए ए ए बी हो रहा है, यस सर। क्यों ए, उसके बाद कितने भी ए लो, लास्ट एंड किससे करना है, बी से, तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चे। आ रहा है समझ में? ठीक है। अब स्टार्ट क्या करना था, ए से। अगर स्टार्ट बी से हो गया तो मुझे तो कभी भी वो स्ट्रिंग नहीं चाहिए, तो आपने इन स्ट्रिंग्स को क्या कर दिया, कहाँ ले गए बच्चे, ट्रैप में, राइट। क्यों बी से स्टार्ट होने वाली आपको कभी भी स्ट्रिंग नहीं चाहिए, कभी भी, राइट। इट मीन्स एक बार बी से स्ट्रिंग स्टार्ट हो गई, उसके बाद में तो चाहे बी के बाद में ए आए, बी के बाद में बी आए, बी के बाद में ए ए बी, कुछ भी आए, स्ट्रिंग किससे स्टार्ट हो रही है, बी से, ये तो कभी भी नहीं चाहिए। तो बी पे एक बार आप ट्रैप पे आ गए, क्योंकि आपको पता था इसके बाद में कुछ भी आए तो अभी आपने यहीं पे लोप देना था। तो चेक करते हैं क्या DFA बन गया। सर स्टेट वन से ए का भी ट्रांजिशन है, बी का भी है, स्टेट टू से ए का भी है, बी का भी है, ट्रैप स्टेट से ए का है, बी का है, बट सर स्टेट थ्री पे अभी आपने हमने ए का ट्रांजिशन नहीं लगाया, तो क्या करें बच्चे, क्या है, एंड विद बी है, बट अगर बी के बाद में ए आ जाए, अगर बी के बाद में ए आ जाए तो सर मुझे नहीं चाहिए, बी के बाद में डबल ए आ जाए तो भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये एंड किससे हो रहा है, ए से, मुझे एंड किससे करना था, बी से। तो इट मीन्स कहाँ लेके जाओगे, क्या ट्रैप पे लेके जाओगे, कभी भी नहीं, क्योंकि सर हो सकता है बी के बाद में फिर से ए के बाद में फिर से बी आ जाए। तो क्या करना है बच्चे, टेम्परेरी रिजेक्ट करना है। अब आपको दिक्कत आती है कि सर रिजेक्ट ट्रैप पे तो नहीं जाना, बट यहाँ तो more than one final non final state है, तो कौन सी नॉन फाइनल पे लेके जाऊँ, टू पे या वन पे। इसके लिए बच्चे हमेशा मिनिमम कंडीशन चेक करो। बी के बाद में ए आ गया, कितना पाथ ट्रेस किया आपने, वन लेंथ का, बट उसके बाद में बी तो आ सकता है ना, यस सर। मिनिमम चॉइस क्या है, यही है कि बी के बाद में ए आए, ए के बाद में बी आए, उसके बाद में क्या चॉइस है, बी के बाद में ए आए, फिर ए आए, फिर बी आए, ऐसा भी तो हो सकता है, double A. But minimum condition क्या है, सिंगल ए। तो वन लेंथ की वन लेंथ बच्चे अगर थ्री से टू आते हो तो आपने वन लेंथ को कवर किया, और जो नेक्स्ट लेंथ है वो, जो नेक्स्ट लेंथ है वो बी अपने आप कवर कर लेगा, जो नेक्स्ट लेंथ है वो बी अपने आप कवर कर लेगा। बट अगर आपने गलती से थ्री से वन की तरफ आ गए, अगर स्टेट थ्री से वन की तरफ आ गए हो आप ए लेके, तो देखो क्या गलती हो जाएगी।
देखो बच्चे क्या गलती हो जाएगी, स्टेट वन से स्टार्ट किया आपने, ए स्ट्रिंग एक्सेप्ट हो गई, फिर ए, ए आ गया इनपुट आपका, फिर बी आ गया, फिर बी आने पे आप कौन सी स्टेट पे चले गए हो, थ्री पे, फिर वापस से ए रीड किया तो आप कौन सी स्टेट पे आ गए हो बच्चे, थ्री स्टेट से जब ए रीड किया तो आपने वन स्टेट पे आ गए हो। अभी आपने सपोज करो वन लिखा है, बट उसके बाद में अगर बी आ जाए तो ए से स्टार्ट हुआ है, बी से एंड हुआ है, ए से, चलो हम करके देख लेते हैं बच्चे, ऐसे डाउट आ रहा होगा आपका। सपोज करो आपने यहाँ पे ले गए ए, तो इससे क्या गलत हो जाएगा बच्चे, क्या गलती हो जाएगी, ए बी ए बी एक स्ट्रिंग है, ए से स्टार्ट हो रही है, बी से एंड हो रही है, एक्सेप्ट होना चाहिए। चेक करते हैं, ए बी ए बी, आप तो ट्रैप पे जा रहे हो, एक्चुअल में आपको तो एक्सेप्ट करवानी थी, तो क्या दिक्कत आ रही है बच्चे, क्योंकि आपने लेंथ ज़्यादा ट्रेवल कर ली बच्चे। मिनिमम केस क्या था, एक ही लेंथ ट्रेस करनी थी, उसके बाद में तो बच्चे एक्सेप्टेंस की तरफ मूव करना था। तो एक्चुअल में आपको क्या बनाना है बच्चे, इसको ऐसे नहीं बनाना था, एक्चुअल में इसको आपको कैसे बनाना था बच्चे, आपको क्या करना था, इस स्टेट पे लेके आना था इस ए को। तो इससे क्या होता, अब देखो A B A B A B A B, it means एक ही लेंथ है जो आपको डिस्टर्ब कर रही है, उसके बाद में फिर से आपकी स्ट्रिंग आ सकती है, देर इज ए चांस ना, इसीलिए बच्चे आप ए आए उसके बाद में बी यहाँ आ गया, राइट। तो ये करेक्ट DFA किसका, start with A and end with B. Next important बच्चे DFA, नेक्स्ट अगेन इंपॉर्टेंट, मान लो बच्चे एक लैंग्वेज है A star B star, A star B star, it means what, it means इसमें कौन कौन सी स्ट्रिंग एक्सेप्ट करेगी। स्टार का मतलब होता है बच्चे जिस भी चीज़ पे स्टार लगा, इट मीन्स आप उसमें से उस चीज़ को कितनी भी बार कैसे भी ले सकते हो। तो अगर बच्चे दोनों को, दोनों ए और बी दोनों को ही नहीं लिया तो क्या स्ट्रिंग जनरेट होगी, एप्सिलॉन। नेक्स्ट बी को बच्चे, अब देखो बच्चे ए स्टार बी स्टार, अगर आप बी को कभी नहीं ले रहे हो तो बी को क्या जनरेट होगा, एप्सिलॉन। ए को वन टाइम लिया तो ए डॉट एप्सिलॉन, ए को टू टाइम लिया तो ए एप्सिलॉन, ए को थ्री टाइम लिया तो ए ए एप्सिलॉन। इट मीन्स क्या जनरेट हो रहा है बच्चे, A double A triple A हो रहा है यहाँ से। नेक्स्ट बच्चे आपका क्या जनरेट हो सकता है, ए स्टार बी स्टार में। सपोज करो बच्चे ए स्टार को आपने एप्सिलॉन ले लिया तो बी तो बी स्टार का मतलब क्या होता है, एनी नंबर ऑफ बी, एक बी भी आ सकता है, दो बी भी आ सकते हैं, तीन बी भी आ सकते हैं, कुछ भी आ सकता है। इट मीन्स क्या स्ट्रिंग जनरेट हो रहा है बच्चे, epsilon dot B is B, epsilon dot B B is B B, epsilon dot B B B is triple B, right. ऐसे चलता जाएगा। ये चीज समझ में आ गई। और क्या स्ट्रिंग एक्सेप्ट हो रही है बच्चे, A star B star, means suppose करो आपने ए को लिया ए, उसके बाद में आपने बी को ले लिया ए बी, या फिर ए को कितने भी बार ले लो क्योंकि स्टार लगा हुआ है, ये लो सर तीन बार ले लिया, बी को कितनी भी बार, दो बार, राइट, ऐसा हो सकता है। या फिर बच्चे ए को एक बार, बी को तीन बार, ए को कितनी भी बार, बी को कितनी भी बार, क्योंकि बच्चे अलग अलग है, ए स्टार, ए पे स्टार लगा हुआ है और बी पे स्टार लगा हुआ है। और स्टार क्लोजर अगर बच्चे समझ में नहीं आए तो प्लीज वीडियो देख लो, क्योंकि उसके अलावा TOC में आप सर्वाइव कर ही नहीं सकते, राइट। तो बच्चे स्टार का मीनिंग होता है जिस भी चीज़ पे स्टार लगा है उस चीज़ को कितनी भी बार ले सकते हो, राइट। और अगर बच्चे मान लो मेरी इक्वेशन ये होती ए बी का होल स्टार, ए बी का whole star, it mean star किस पे लगा, ए बी पे, तो मिनिमम एप्सिलॉन जब आपने ए बी को नहीं लिया, या फिर ए बी, या फिर ए बी ए बी, या फिर A B A B A B, means जिस चीज़ पे स्टार लगा है उसे कितनी भी बार ले सकते हो, that means star closure. Loop, star का मतलब होता है लूप बच्चे, लूप को आप कितनी भी बार किसी भी ऑर्डर में ले सकते हो। आ रहा है समझ में बच्चे? तो अब मेरी, मेरी लैंग्वेज क्या है, A star B star, it means इस लैंग्वेज में कौन कौन सी स्ट्रिंग आ सकती है बच्चे? आपकी लैंग्वेज है A star B star, it means इस लैंग-, इस लैंग्वेज में कौन कौन सी स्ट्रिंग है सर? एप्सिलॉन है, ए है, एनी नंबर ऑफ ए है बच्चे, ये चलता जाएगा। फिर सर सिंगल बी है, एनी नंबर ऑफ बी है सर, ये भी चलता जाएगा। उसके बाद sir any number of A followed by any number of B, any number of A followed by any number of B, ये भी चलता जाएगा, राइट। इट मीन्स बी के बाद में ए कभी नहीं आ सकता, बी के बाद में ए कभी नहीं आ सकता। इसका भी रीजन है, देखो बच्चे कैसे बच्चों को जो डाउट आते हैं, A star B star, right, यही मीनिंग है इसका। जब आप बच्चे आपने यहाँ पे एंट्री की तो स्टार किस पे है, ए पे है। एक बार अगर आपने ए को ले लिया तो इस स्टार से फिर वापस से स्टार्टिंग में आओगे, इस स्टार से वापस से स्टार्टिंग में आओगे, कोई दिक्कत नहीं। बट अगर एक बार बच्चे इस स्टार को क्रॉस करने के बाद आप बी पे आ गए तो बी पे भी स्टार लगा है, तो बी पे स्टार का मीनिंग ये नहीं है कि बच्चे आप वापस से स्टार्टिंग में आ जाओगे, नहीं, जिस चीज पे स्टार लगा है उस चीज के स्टार्टिंग में आ जाओगे। एक्चुअल में यहां आ जाओगे बच्चे, यहां आ जाओगे। इट मीन्स जैसे ए स्टार बी स्टार है बच्चे, आपने ए ले लिया फिर ए ले लिया, ये किस डबल ए किससे आया, स्टार से। फिर एक बार अगर आपने बी ले लिया, मान लो एक बी और लेना है, तो इस स्टार से बच्चे स्टार, ये वाला स्टार किस पे है, बी पे है, राइट। तो बी के आगे आ जाओगे, फिर से बी लिया, फिर स्टार देखा तो फिर बी के आगे आ गए, फिर बी लिया, ऐसे कितने भी बी ले सकते हो। बट बी के बाद में ए मेरी स्ट्रिंग, मेरी लैंग्वेज में कभी भी नहीं आएगा, राइट, ए कभी भी नहीं आएगा, क्योंकि बच्चे ये एक्सप्रेशन ऐसा नहीं है।
ये होल स्टार है तो ये इस चीज के पूरे पे लगा हुआ था, तब आगे आते, आप आगे आते थे, राइट। तो बच्चे क्या क्या स्ट्रिंग आ सकती है, एप्सिलॉन जब दोनों ए और बी नहीं ले रहे हैं, या फिर कितने नंबर ऑफ ए, कितने नंबर ऑफ बी, या कितने number of A followed by कितने नंबर ऑफ बी, कितने number of A followed by कितने नंबर ऑफ बी। स्टार है बच्चे, कितने भी नंबर आ सकते हैं, राइट। अब इस लैंग्वेज को एक्सेप्ट कराना है तो मिनिमम क्या एक्सेप्ट करवाना है बच्चे, एप्सिलॉन। तो ये लो फाइनल कर दिया आपने इनिशियल को। उसके बाद में सर ए कितना बी आए, ये लो। सर बी कितना बी आए, ये लो। बट अगर ये बच्चे हो जाएगा आपका रॉन्ग, क्यों? मान लो एक स्ट्रिंग है बी ए, बी के बाद में आपके पास ए तो कभी नहीं आनी चाहिए था, बट क्या यहाँ एक्सेप्ट हो रहा है? Yes sir, B A accept तो हो रहा है, बट एक्चुअल में नहीं होना चाहिए था, राइट। क्योंकि आपने क्या किया गलती बच्चे, लूप एक ही स्टेट पे लगा दिए। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए आप क्या कर रहे हो बच्चे, इनिशियल को फाइनल किया एप्सिलॉन के लिए, सर ए कितने भी आए कोई दिक्कत नहीं है, बट बच्चे एक बार बी आ गया तो आप नेक्स्ट स्टेट पे चले जाओ। आ गया बच्चे समझ में, इसको क्या कर दो फाइनल। अब सर कितने भी बी आए, अब सर कितने भी बी आए कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो बच्चे एप्सिलॉन एक्सेप्ट हो रहा है आपका, ए एक्सेप्ट हो रहा है, डबल ए एक्सेप्ट हो रहा है, ट्रिपल ए एक्सेप्ट हो रहा है। अगर आपको बी चाहिए तो अकेला बी हो रहा है, फिर बी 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 हो रहा है, फिर बी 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 हो रहा है। फिर बच्चे कितने ही ए आए पहले, उसके बाद में बी सिंगल आए, कितने भी ए आए उसके बाद में कितने भी बी आए, ये सब चीज़ें हो रही है। बट सर मेरी एक ये भी तो कंडीशन थी कि बी के बाद में ए ना आए, क्या बी के बाद में ए कभी ना आए? यस सर, कभी भी ना आए। इट मीन्स कहाँ लेके जाओगे बच्चे, ट्रैप पे। कौन सी स्टेट? ट्रैप पे। कब? जब ए आ जाए। और एक बार ट्रैप पे आ गए तो बच्चे हमेशा ट्रैप पे ही रहोगे। तो ये क्या है बच्चे, किसके लिए है? ए स्टार बी स्टार के लिए, ए स्टार बी स्टार के लिए। तो प्लीज़ बच्चे आपके लिए जो मैं असाइनमेंट दे रहा हूँ वो असाइनमेंट है, आपको फिर से ए स्टार बी स्टार का बनाना है। नेक्स्ट DFA, नेक्स्ट बच्चे आपको बनाना है ए स्टार बी प्लस का। नेक्स्ट आपको जो डिस्कस करना है बच्चे, ड्रा करना है, that is A star B star, A plus B, B star, और सी है बच्चे ए प्लस और डी है दैट इज फोर्थ है बी प्लस। तो इन फोर के बच्चे ट्राई करो आप खुद से DFA कंस्ट्रक्ट करेंगी। अगर आपसे कंस्ट्रक्ट नहीं होते हैं तो हम नेक्स्ट वीडियो में सबसे पहले इन फोर को ही डिस्कस करने वाले हैं, राइट। तो आज के वीडियो में बच्चे हमने sigma equal sigma is A comma B पे हमने कुछ बेसिक्स DFA को कंस्ट्रक्ट किया, दैट इज बच्चे empty language single state, L two A और बी थ्री स्टेट्स आ जाएगी बच्चे। फिर हमने डिस्कस किया ए प्लस बी का whole star that is complete language, एक ही स्टेट है। बच्चे इनके नंबर ऑफ स्टेट्स याद रखो, याद रखने का मतलब आप प्रैक्टिस करो, क्योंकि gate में सिंपल क्वेश्चन आते हैं, हम्म, आपकी ugc-NET में भी बहुत सिंपल सेम क्वेश्चन आएंगे बच्चे। नेक्स्ट बच्चे ए प्लस बी का होल प्लस, उसके लिए टू स्टेट आएगी मेरे पास। नेक्स्ट था बच्चे स्टार्ट विद ए, नेक्स्ट था बच्चे एंड विद बी। उसके बाद में हमने कुछ कंसेप्ट देखा परमानेंट रिजेक्शन और टेम्परेरी रिजेक्शन का। नेक्स्ट था बच्चे start with A and end with B, right. और उसके बाद में हमने क्या देखा बच्चे, language L nine, A star B star, और आपको कुछ असाइनमेंट दिए बच्चे, राइट। तो प्लीज़ एक बार इस वीडियो को ध्यान से देखें, जितने भी DFAs हमने कंस्ट्रक्ट किए हैं आप खुद से अपने आप से बनाएं। अगर आपको लगता है कि सर ये वाला DFA मेरा कैसे रॉन्ग हो सकता है, क्योंकि बच्चे जब भी आप बनाने की कोशिश करोगे तो बनाने के बाद आपको यही लगेगा कि आपका DFA भी राइट है, और वो DFA हो सकता है जो हमने ड्रॉ किए हैं DFA उनसे अलग हो, तो आपको नहीं समझ में आएगा कि ये मेरे वाला DFA कैसे रॉन्ग है। तो प्लीज़ आप कोई भी पिक लेके उसका स्क्रीनशॉट लेके हमें सेंड करें। आप मेल कर सकते हैं subjectwise2020@gmail.com पे, या इस वीडियो के कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं विद फ़ोन नंबर, हम आपको रिप्लाई कर देंगे कि आपका DFA राइट है या रॉन्ग है। तो प्लीज़ बच्चे ट्राई करें, कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करें, ये बेसिक पार्ट है। एक बार अगर आपको ये समझ में आ गया तो TOC, कंप्लीट TOC बहुत ईजी होने वाला है, राइट। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव हो, तो बच्चे आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और अच्छे बेसिक DFAs को लेके। Thank you so much.